सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel v4value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं Relaxo फुटवेयर लिमिटेड के बारे में। जानेंगे कंपनी करती क्या है, कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, करंट मार्केट में किस प्रकार के सिचुएशंस चल रहे हैं और आने वाले टाइम पे कंपनी के पास किस प्रकार की फ्यूचर ग्रोथ अपॉर्चुनिटी रहेंगी। सो, अगर आपने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की है या इन्वेस्ट करने के बारे में अगर आप सोच रहे हैं, सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव आने वाली है जिससे कि आप बेटर एक्शन ले पाएंगे। सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। So without wasting any time let's start the video. But उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, ऐसे क्वालिटी कंटेंट आप तक रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड करने के लिए हम काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं। सो, एक आपका छोटा सा लाइक उस मेहनत को काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट कर सकता है। So please don't forget to like the video. Then बात करते हैं अपने स्टॉक के बारे में कि आखिर ये कंपनी करती क्या है। So basically company current basis पे फुटवेयर का काम करती है। कंपनी के टारगेटिंग जो सेगमेंट रहती है वो है lower class and middle class. इन दो क्लासेस को कंपनी टारगेट करती है, अपर क्लास को अभी के टाइम पे टारगेट नहीं कर रही है। कंपनी के मेन ब्रांड जो कि इस कंपनी के अंडर में आते हैं, आप जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे, Relaxo, Bahamas, Sparks and Flight. इन चारों ब्रांड की आई होप आपने कोई ना कोई एडवर्टीजमेंट जरूर देखी होगी, क्योंकि ये चारों ही ब्रांड काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हैं। काफ़ी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ ने इनकी ब्रांड का एडवर्टीजमेंट किया है, आप जैसे कि फोटो में देख भी पा रहे होंगे। देन बात करते हैं कंपनी के कुछ पास्ट ग्रोथ पर्सपेक्टिव के बारे में। तो अभी के टाइम पे आप जैसे कि इस फोटो में देख पा रहे होंगे, as compare to Sensex company अभी के टाइम पे काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो कर रही है और उससे ऊपर ही परफॉर्म करके दिखाई है। सो आप कह सकते हैं कि कंपनी काफ़ी अच्छी है, स्टेबल कंपनी है और लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा फ्यूचर आपको देखने को मिल सकता है। वॉल्यूम्स भी आप देख पा रहे होंगे कंपनी में ठीक ठाक वॉल्यूम्स आपको देखने को मिल रहे हैं और वो भी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। देन बात करते हैं कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ पर्सपेक्टिव के बारे में कि उसमें क्या बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। सो एज एक्सपेक्टेड ग्लोबली ये इंडस्ट्री 5.5 CGR के रेट से बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, बट इंडियन इंडस्ट्री में आप बात करेंगे तो वो लगभग 10.8 CGR के रेट से बढ़ने को मिलेंगी और ये काफ़ी बड़ा डोमिनेटिंग प्लेयर है, तो इसको इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है। बात करते हैं India as compare to world, all over the global. आप जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं एवरेज पर्सन के पास थ्री पेयर ऑफ शूज़ रहते हैं, बट इंडिया के पास 1.7 है। और बात करें डेवलप कंट्री की तो वहाँ पे लगभग 6.5 है। सो आप भी जानते हैं इंडिया काफ़ी तेज़ी से मूव कर रहा है डेवलपिंग की तरफ और काफ़ी अच्छे तरीके से डेवलप हो रहा है। लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है और उसी के साथ डिस्पोजेबल इनकम भी बढ़ रही है, जिसको वो फुटवेयर में और अलग-अलग फैशन ब्रांड्स में खर्च कर सकते हैं। सो उसको देखते हुए आप कह सकते हैं कि इंडिया में काफ़ी अच्छी ग्रोथ पर्सपेक्टिव है और आने वाले कुछ डेकेड्स में आपको ये जरूर देखने को मिलेंगी। आप जैसे कि देख पा रहे हैं टॉप फाइव ग्लोबल फुटवेयर कंज्यूमर जो है उनमें नंबर वन पे चाइना आता है एंड सेकंड नंबर पे इंडिया आता है, देन थर्ड पे यूएसए। तो आप खुद सोच सकते हैं इंडिया जैसे बड़ी कंट्री जहाँ पे इतनी बड़ी पॉपुलेशन है वहाँ पे आपको अगर 1.7 पेयर ऑफ शूज़ देखने को मिल रहा है और वो बढ़कर अगर 6.5 हो गए तो वो कितनी बड़ी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो आप कह सकते हैं सीधा सीधा ये स्टॉक एक काफ़ी बड़ी मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है अगर इसने ये सारी चीज़ें सही तरीके से प्लान करा और उसको एक्शन में लाया। देन बात करते हैं कंपनी के कुछ लास्ट रिकॉर्ड्स के बारे में। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कंपनी के करंट रेशियोज बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आर ओ ई और आर ओ सी कंटिन्यूसली आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव बात है। डिविडेंड भी कंपनी अच्छी तरीके से बढ़ा रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन, तो वो भी कंपनी काफ़ी तरीके से इंक्रीज कर रही है। कंपनी का ईबीटा भी बढ़ रहा है, पी रेशो भी बढ़ रहा है। आपको बात करें ईपीएस की तो वो भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। बट यहाँ पे एक नेगेटिव पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, ये फिक्स एसेट टर्नओवर जो रेशियो है ये कम होता हुआ दिख रहा है। आप में से जिन लोगों को नहीं पता कि इसका क्या नेगेटिव पॉइंट है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देन एट द एंड अब बात करते हैं कंपनी के होल्डिंग्स के ऊपर। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कंपनी के प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग आपको देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड के पास ऑलमोस्ट सेवन परसेंट की होल्डिंग है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के आप यहाँ होल्डिंग देखने को नहीं मिल रही है। फॉरेन इन्वेस्टर्स लगभग three point two two percent है और रिटेलर्स के पास लगभग नाइनटीन परसेंट है। सो आप कह सकते हैं ओवरऑल होल्डिंग्स काफ़ी अच्छी है, काफ़ी मजबूत है, काफ़ी अच्छे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग रख रखी है। बात करें फाइनेंशियल्स की तो एवरी सिंगल ईयर यहाँ पर आपको रेवेन्यू में ग्रोथ होती हुई देखने को मिलेंगी। हाँ, थोड़ी स्लो बेसिस पे है बट स्टिल काफ़ी अच्छी ग्रोथ है और वही चीज़ इनके नेट इनकम में भी आपको देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। देन बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कंपनी के कैश फ्लो की, तो वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से कंपनी इंक्रीज कर रही है, जिसको आने वाले टाइम पे अपने फ्यूचर ऑपरेशंस पे लगा सकती है। ये एक लौती चीज़ है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करती है ये कंपनी फ्यूचर के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए। देन बात करते हैं कंपनी के टारगेट्स को लेके। सो आप जैसे कि देख पा रहे होंगे वन वीक के अंदर अंदर यहाँ पे आपको लगभग माइनस फोर परसेंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिला। वन मंथ की बात करें तो आपको लगभग टेन परसेंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है और अगर वन ईयर की बात करें तो यहाँ पे आपको दस परसेंट के यहाँ पे आपको रिटर्न देखने को मिल रही है। अपने ऑल टाइम हाई से जो कि इसने बनाया था यहाँ पे लगभग नवंबर के टाइम पे, उससे ये अभी के टाइम पे ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट के डिस्काउंट पे ट्रेड कर रही है, जो कि एक काफ़ी अच्छी वैल्यू हो सकती है इस कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में बाय करने के लिए। बट आप थोड़ा सा और वेट कर सकते हैं क्योंकि अभी मार्केट काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो रहा है। तो अगर आपको ये शेयर नौ सौ या साढ़े आठ सौ के लेवल पे मिलता है तो वो और भी अच्छी बात होगी। सो आप इसे बाय कर सकते हैं ऑलमोस्ट 800 टू 950 के बीच में, जो भी आपके लिए सुटेबल हो। टारगेट्स जो मैं इस कंपनी को देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा लगभग 2025 तक का। आप इसमें टारगेट वन रख के रख सकते हैं लगभग 2000 का और टारगेट टू लेकर रख सकते हैं इसमें लगभग 2500 का। सो आपको इसमें थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट अगर आप देख रहे हैं, सेफ एंड सिक्योर इन्वेस्टमेंट रहेगी तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक बार अपनी तरफ से भी स्टॉक के फंडामेंटल जरूर चेक करिएगा। नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी और अगर आपके पास कोई ऐसा स्टॉक है जो कि आने वाले टाइम पे एक मल्टी बैगर रिटर्न प्रोवाइड कर सके तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी ये कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम वाली वीडियो आप जरूर देखिएगा, क्योंकि ये भी फ्यूचर के लिए काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट साबित हो सकती है। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।